Mr. A.K. Mishra, जो के हिंदोस्तान में के इडिफरेंट टीवियों के ओपर अपने opinion देते हैं, यह business consultant है, आप इनको contact भी कर सकते हैं. प्रेम कुमार जी एक काफी senior journalist है, और वैसे तो senior का मतल ही senior होता है, लेकिन veteran जो है, वो यह अच्छा समयते हैं, तो हम veteran journalist क्या देते हैं. आप दोनों का brain bust में स्वागत. आज की जो बात हम करेंगे, वो यह है कि करनाटका के बाद, election जीतने के बाद, Congress लगता है कि उसको थोड़ी सी उसमें जान आई है. लेकिन, मैं यह समझता हूँ कि यह जो Congress ने election जीता है, यह कोई किसी leader के सिरपा ने जीता, जो local leader थे दो, उनके सिरपा election, और जो बीजेपी सिद्धा मरिया को एक साइट पर कर दिया था, यह दुरुपा को एक साइट पर कर दिया था, उसकी वज़ा से, election जो है, वो Congress ने जीता, फिर वहां पर एक corruption का बहुत बड़ा मुद्दा था, I don't know how much there was a corruption, लेकिन, सब का यह कहना है, मेरे ब्रदनला करनाटका से बिलॉंग क करते हैं, वो मुझे बताते हैं कि वहां वाकिर करॉप्शन का मुद्दा था, अब election आने वाले हैं, 36 गड में, मध्य परदेश में और राजस्तान में, अब 9 साल का जो जादू था मोदी जी का, वो अब खतम होता नदर, मतलब कम होता नदर आ रहा है, अब local leaders जो हैं, उनक को अपने election लड़ने पड़ेंगे, अभी एक RSS के जो पत्र है, पत्रिका है, उसमें उन्होंने बहुत बड़ा article लिखा है, उन्होंने suggest किया BJP को कि भाई, local leaders create करो, आप एक leader के ऊपर मत depend करो, मुदी जी ने भी कई बार अपने MPs को, रहमेलोस को संबोधित करते हुए, ये का है, कि भाई, आप अपने leader create करो, अपनी state में, मेरे उपर कब तक depend करोगी, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि 36 गड में, जी, Congress का जो प्रेजर्ड चीव मिनिस्टर है, वगेला जी, जी, वो Congress की leader है वहाँ पर, मध्य प्रदेश में, BJP के पास leader है, Mr. Chohan, BJP election तो उन्हीं के अंडर रड़ेगी, अगर जी जाते हैं तो हो सकता है कि वो उनको मुख्यमंतरी ना बनाएं पाचमी बार, राजस्तान में BJP के लिए बहुत बड़ी problem है, वहाँ पर चार चीव मिनिस्टर के दावेदार है, लेकिन अगर इन्होंने सुंद्रा सिंधिया को एक side पर कर दिया, तो हो सकता है कि कनाटक की तरह यहां पर भी एक situation create हो जाए, कांगरेस में भी लड़ाई है, आप जानते हो कि गयलोज साब और अपने जो इस वकद मुझे नाम दमांग से निकल गया, कांगरेस के जो सचिन पाइलिट जो लीडर है, मैं यह समझता हूँ कि सचिन पाइलिट हों जो जहां पर नहीं है, आपने कुछ अलाकों में आर्दस एमलोग के लाक्षिनों को छोड़ कर, लेकिन गिलोज साब ने काफी ज्यादा अच्छा एक रसूख बनाया हुआ है, एमलोग के साथ, क्या वो लेक्शन जितवा सकते हैं कांगरेस को या नहीं, आज इनी तीन सूखों के उपर चर्चा करेंगे, वैसे मेरा दिल करता था कि आज मैं जो हिंदू काड बीजेबी पिछले लगातार नौ साल से खेलती आ रही है, और अब उन्होंने जो महराश्टरा में एक निया सिलसला शुरू किया, औरंगजेब और चत्रपती का, उसके उपर बात कर जो है मध्यपरदेश, जो एक्सपर्ट से हमका ये कहना है कि कांग्रेस मध्यपरदेश जीत सकती है, और जो 36 घर है वहाँ पर 50-50 चांसिस हैं, बीजेपी और कांग्रेस के, और डिपेंड करता है राजेस्थान में कि बीजेपी क्या रोल प्ले करती है वसंदरा राजे के साथ, तो सबसे पहले प्रेम कुमार जी बात करते हैं मध्यपरदेश की, मध्यपरदेश में बीजेपी के पास अपना एक्चेरा है, जी उनकी भी अपनी वहाँ पर होंद है, मामा जी के नाम से वो भी मशूर है, और वहाँ पर तीन जो एक कल्ट के लीडर है, हिंदू कल् रोल प्ले करने है, भी जेपी के लिए, तो आप बताईए कि आपको क्या लगता, जी शुक्रिया, डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, आपकी ने जो शुरुवात बात, जो शुरुवात में बात कही थी, वहां से अगर बात उठाएं, तो तीनों स्टेट पे लागू होत है, आपने सही कहा कि लोकल लीडर्शिप और लोकल मुद्दों पर जीती, लेकिन इतना बोलने से बात पूरी नहीं होती, इसमें एक बात और जोडने की ज़ुरुवत है, कि बी जेपी नैशनल लीडर्शिप का चेहरा लेकर चुनावारी, यानि कॉंग्रेस ने बी जेप का काउंटर किया, तो कॉंग्रेस ने लोकल इशूस और लोकल लीडर्शिप से किया, तो यहां से अगर बात शुरू करें, तो एक मंतन बी जेपी में भी चल रहा है, कि क्या मोधी ब्रांड और हिंदुतों को ही लेकर बढ़ा जाए, अगर बढ़ते हैं, तो नुकसान हो स सकता है करनाटक में, जिस और और अर्गनाईजर में लिखा गया है, और दूसरी तरफ कॉंग्रेस के साथ में है, कि चलिए उस प्रदेश में जहां बी जेपी से हमें स्टेट छीनना है, जैसे कि मध्य प्रदेश जहां से बात हमें शुरू करनी है, तो मध्य प्रदेश मे भी बीजेपी सत्ता में है, पहले कॉंग्रेस में थी, वो मैनेज करके सत्ता में आई, तो यहां क्या मोधी ब्रांड के आधार पर बीजेपी चुनाओ लड़ेगी, जैसे पिछले बार चुनाओ लड़ी थी, शिवराज सिंह चौहान को जितना एहमियत मिलनी चाहिए थी, उतनी एहमियत नहीं मिली थी, इस बार भी किस आधार पर कैसे लड़ती है, तो कॉंग्रेस ने वहाँ जो चुना तरीका चुना है, एक तो कमलनाथ पर डिपेंड कर रही हैं कॉंग्रेस, वही चेहरा हैं, और कमलनाथ ने वो सारे तरीके तोर तरीके आजमालिये हैं, जो भारती जनता पार्टी के अजमाया करती थी, यानि हिंदोत्तों से खुद को जोड़े रखना, बाबाओं से गिरे रखना, खुद को भक्ती भाव में दिखना दिखाना, वही तोर तरीकों के साथ मौजूद है, लेकिन मूल बात है कि वो जो शिवराज सिंह चौहान, जैस बहुत ज्यादा हो जाता है उनके नाम पर, लेकिन दूसरे नाम पर अगर जाते हैं, तो उसके अपने खत्रे हैं, गुटबाजी का संकट आ जाता है, तो इन दोनों में से कौन सा रास्ता बीजेपी चुनेगी, वो एक बात है, लेकिन अभी जितने सर्वे आए हैं, यहां यानि बीजेपी हारती दिखने हैं इस सर्वे में, मध्यपरदेश जो है बीजेपी के लिए बहुत बड़ी चिंता का सबब है, करनाटक से सबक लेकर के यहां पर वो किस तरह से कांग्रेस का सामना करेगी, यह एक बहुत महत्यपून बात है, इस से बलके 2024 के लिए बीजे दिया कि मेगा मॉल अफ हैट्रेड फेला रहे हैं राहूल गांधी, तो इस नारे को मैं मानता हूँ कि राहूल गांधी की पिछ पर आ करके बीजेपी कर रहे हैं, मुद्दा राहूल गांधी सेट कर रहे हैं, और वो वहाँ पर जवाब दे रही है, पहले ऐसा नहीं होता पहले होता था कि कांग्रिस के उठाए मुद्दे को नल करने के लिए, प्रभाव हीन करने के लिए दूसरा मुद्दा बीजेपी उठा देती थी, आज बीजेपी उसी मुद्दे को काउंटर कर रही है, तो ये उनके कॉंफिडेंस लेवल में आई कमी है, ऐसा मैं मानता जी, मिश्रा जी जब पिछली पर हमने बात की करनाटका के उपर, तो आपका जो था विचार जी वो तो निकला गलत, आप आपने ये कहा था, रिकार्डिंग है हमारे पास, कि करनाटका में बीजेपी जीतेगी, अब सारे जितने भी पंड़त हैं, वो अभी तक यह कह रहे हैं, ये तीन जो बाबा हैं, एक तो एक तो लड़की बाबा हैं, और दो दूसरे बाबा हैं, तो ये तीन बाबा के सिर्प है, क्या बीजेपी इलेक्शन जी सकती है, क्या रहुल गंदी को, अकेला रहुल गंदी को, हैंजी, एक अपना मुदा बना कर, वो बीजेपी वहा पर एलेक्शन जी सकेगी या नहीं क्योंकि मैं समझता हूँ कि रहुल गांदी को मुद्धा बना कर हैं जी वो प्लिटिकल उसका एड्वांटेज लेना मुझे लगता है कि लोगों के बीच में शायर वो उतना अच्छा ना चले देखे रख साब जहां कॉंग्रेस नहीं है वहां पे कॉंग्रेस जीतने के लिए कॉंग्रेस को अटैकिंग मूड में आना पड़ेगा और यह नॉर्मल फैक्ट है कि तीन गुना ज्यादा बल लगाना पड़ता है जो अटैक पड़ता है सेम कंडिशन यह है कि जहां बीजेपी की सरकार नहीं है बीजेपी को वहां अटैकिंग मूड में आना पड़ेगा और तीन गुना ज्यादा बल लगाना पड़ेगा अब क्वेश्चन पास्ट में हम यह देखते हैं कि बीजेपी कैसे सब जगा जीती थी बीजेपी एक कोई मिटिग में ऊती रथी धिस्ति आपाशाम अध loot तक फुए मृड़ा चलता रहता था पररश्ट होते रहते थैं मिलते रह थे प्रवास पर जाते थे संरस्टा अव्यान यह अभयान वोियान चलता रहता था तो सारे के सारे लोग एक कॉंटेक्ट में रहते थे और समाज को बड़ा डाइनामिक रखते थे यह कमी करनातक में डेफिनिटली डिग गई डिग जाने का मतलब कि सेंट्रल कमांड ने तो बहुत अच्छा किया लेकिन लोकल कमांड साहिद उतना शीरियस नहीं हो पाई और यही प्राप्लम अपोजिट वे में कॉंग प्रदेश पर ही आप रहेंगे मैं मैं एक एक्जामपल दे रहा हूं कि दोनों में कमी क्या है अब अगर हम मद्य प्रदेश की बात कर ले बीजेपी वहां पे काविज है सारे रिसोर्से उसके पास है सेंट्रल में इनकी गौर्ट है और करनाटक से इन्होंने सबक भी ले या और्गिनाइजर वगरह में रिसर्च भी चल रही है प्रॉबलम भी तो बीजेपी अपने आपको इंप्रूब करेगी इस चीज को मैं मानता हूं इतने जल्दी कोई किसी को इतनी आसानी से जाने नहीं देगा वहां के जो सबसे बड़े चेहरा थे सिंधिया साहब आज की फेवर में कि वह चीज़े बड़ी निगेटिव के लिए जाती है हार जीत किसी की भी हो सकती है लेकिन अगर कॉंग्रेस के लिए देखें तो बड़ी कठीन है डगर पनघट की मद्द प्रदेश की अगर मैं बाद करूं कोई भी आदमी सकता इतनी आसानी से जाने नहीं देगा इन्होंने फिर से बॉटम लेबल पे अपने लोगों को एक्टिव करना शुरू कर दिया है और केवल हिंदुत ही नहीं चुनाओ जीतने के लिए हिंदुत का मुद्दा विर्स वाल्टिफिकेशन वाल्टिफिकेशन का मतलब में भी पॉस्बिल की हो सकता है कुछ स सकती है अगर गॉर्मेंट उनकी है तो बहुत सारे वो बेनिफिट दे सकते है हिंदुत का मुद्दा तो है ही बीजेपी उसको कभी छोड़ भी नहीं सकती है चाह करके कहीं पे भी अब कॉंग्रेस के पास इसको बड़ा कम बसता है कि वो क्या खेलेंगे और कहां पे खेले तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं हो सकती है कि वहाँ पे वो जीत जाए लेकिन राहूल गांदी के परोसे वो नहीं जीतेंगे ये मानके चलिए अगर वो लोकन लेबल पे वहाँ बहुत बड़ी उनकी टीम मैनेज करती है और बीजेपी मिस्टेट पे मिस्टे कर चली जा के हमने देखा जो प्रेजिडेंट थे कांग्रेस के करनाटका में उनके पास अपने पर्सनल रिसोर्स बहुत थे, दे दोंट डिपेंड अपन अपन दी सेंटल लीडर्शिप कि वो उन्हें रिसोर्स जो है वो परवाइड करें, तो दिग विजे सिंग को तो टोटल न्यूटल जो है, वो कमलनाद ने कर देना है, अब लड़ाई जो है, वो सीधी कमलनाद के बीच में और अगर शिव, अगर इस वोकर जो प्रेजिड वहाँ पर चीमनेस्टर है, उसको बीजे पी आगे लेके आती है, ये उसको भी पता है कि बीजे पी ने अगर अलेक्शन जीत भी गई, तो बीजे पी सेंटरल ने उसको नहीं पांचवी बार चीमनेस्टर बनाना, और इसमें भी कोई किसी को गलत फहमी नहीं होनी चाहिए, कि जो होम मिनेस्टर है, अमिज शाह और मोदी साफ, वो चाहते हैं, कि ये जानते हैं, लेकिन प्रेम कमार जी मैं आप से ये पूछना चाहता हूँ, कि क्या कमल नाथ अकेला, वहाँ पर उसके पास इतने रिसोर्स हैं, देखिए, वो मैनेजर तो बहुत अच्छा है, और उसके पास पैसा भी बहुत है, तो क्या आपको लगता है, कि ही विल बी ब्रिंग एवरिवन टुगैदर विच ही अदा रड़ी डन लेकिन जो उसकी लड़ाई है, इन्होंने बताई सिंग्वी की, वो जो लड़ाई है, वो न्यूट्रल हो गी या नहीं हो भी अभी तक तो उसने न्यूट्रल किया हुआ है, अभी तक तो उसकी एंट्री भी ना के बराबर है मद्यप्रदेश में? इसे कोई संकेत नहीं है, तो दिगविजय सिंग का अपना एक खास इलाका है, जहां पर कि आज भी उनको राजा की तरह ही उनके सामने लोग प्रजा खुद को मानते हुए रिस्पेक्ट करते हैं, मैंने उस इलाके में देखा है, तो वो एक है, लेकिन राजनितिक रूप स साथ ही है, चाहे कमलनात हो या दिगविजय सिंग हो, मगर कमलनात एक मैनेज करने वाली शमता रखते हैं, आपने रिसोर्स की बात की उस हिसाब से भी, और दूसरा है कि जब दिगविजय सिंग मैनेज है, तो कोई बड़ी डिफकल्टी सांगठनिक इस्तर पर ऐसी नहीं ह जो उनके मुखे मंतरित को कोई चुनोती दे रहा हो, ऐसा नहीं है, तो ये कॉंग्रेस के साइड में बेनिफिट है, कि लिडर्शिप की लड़ाई यहाँ पर नहीं है मध्यप्रदेश में, मुझे लगता है कि जितने प्रदेश है, उसमें सबसे सेफ कॉंग्रेस के लिड लिडर्शिप की लड़ाई नहीं है, ये दिखता है, तो इसका फाइदा यहीं वज़ा है कि जो सर्वेस आ रहे हैं कॉंग्रेस के फेवर में, उसका सबसे बड़ा कारण यहीं है कि लिडर्शिप वहाँ पर यानिफाइड है और एंटी इंकंबनसी को भुनाने के लिए त इसको हराया सिंधिया को और वो इसके गेंस्ट बहुत ज्यादा बयान दे रहा है और वहाँ पर गुडबाजी शुरू हो गई है कि हम पराने यहाँ पर बीजेपी की बैठे हुए हैं इसके जो आदमियां उनको हमने टिक्टें नहीं लेने देनी और इसकी यहाँ पर ज्य क्या लगता आपको कि यह लड़ाई कहां तक पहुंचेगे यह लड़ाई देखिए जो जो प्रॉब्लम यह यहां पर है वही प्रॉब्लम राजस्टान में भी चल रही है और राजस्टान को छोड़ी अभी अब अब मद्धे मद्धेश में इसकी बात कर रहा हूं इसी ल का मिले वो सेंट्रल छोड़ के चले जाएंगे क्विश्चन यह है कि यह घुडबाजी हर तरीके से सेंट्रल या स्टेट में लगवक सभी के साथ रहती है किसके पास स्कोप है कौन मैनेज कर सकता है कौन सिंदिया को मैनेज कर लेंगे कौन गुना के MP को मैनेज कर लेंगे और जो अभी वरतमान में मुख्यमंत्री है मामा जी उनको भी मैनेज करने का तरीका बीजेपी के पास है कि यह आप सेंटर में आजाएए इस्टेट में आपने बहुत काम किया है सैडिसफाई रखते हुए ताकि कोई विद्रोह ना करे वहाँ पे फुटबाजी है अगर गुटबाजी ऐसी हो जाया वहाँ पे जाकर के कि मान लीजे कि कोई मानने को ही न तयार हो न इस्टेट के जो लीडर्शिप है या सेंटर के जो कमांड दिये जा है तो मानने के लिए ही न तयार हो तो वहाँ पे भी बीजेपी नलीफाई करती है बहुत सारे लोगों को कि उनको टिकेटी नहीं देगी या इसकार प्रचारक नहीं बनाएगी भीतर भीतर जो करना है वो कर ले कि करना तक की जो हार्थी वहाँ पे बहुत बुरी तरीके से एक्टम से डाउन लेबल के लोग भी इनेक्टिव हो गए ये कंडिशन बीजेपी नहीं आने देगी अगर मै इस इलेक्शन तक वो तीनों को एक रास्ते पर लेया करके एक ऐसा फोर्स वो डेवलप करेंगे कि तीनों लोग मिल करके वहाँ पे काम करें प्लस सेंटरल टीम बीजेपी की वहाँ पे काम करें कि ताकि इलेक्शन में वो गल्तिया नहों जो कि करनाटच में या कहीं और र आके कहीं पोजीशन दी जा सकती है बीजेपी में या नहीं तो अगर उन्होंने इतना काम किया हुआ है तो वो इलेक्शन के ठीक पहले इसकी हटाना और सेंटर में लेना लेकिन इसके चांसे स्कम है वो सचे कि हमें इलेक्शन के पाले तो उनके बेनीफिट को लेंगे ये राजस्तान वाली गल्पी जैसे वहां की वसंदरा राजी सिंधिया वगरे की जो हुई भी नहीं करेंगे मैं समस्ता हूँ कि बीजेपी के पास जिकनी भी लीडर्शिप है लोकल की तरना तक के बाद ये उसका बेनिफिट लेंगे और बहुत टिफ्टिली ये चेंज करेंगे अगर इनको नहीं इनको मुख्यमंत्री नहीं बनाना है एक्शन जीतने के बाद सम्मान के साथ नहीं और करेंगे जवर्लर बना सकते हैं आप्शन्स बहुत हैं तो इस तरीके से उसको करेंगे कि नुकसान ना हो अपने प्रेम जी ये जो लड़ाई है सिंधिया की और आप भी जानते हैं कि इसको जो प्रेजन चीवनिस्टर हैं वो भी पसंद नहीं करते हैं गुना का एंपी तो जो बोल रहा है इसके अगेंस्ट वो अलग बात है लेकिन उस सारे अलाके में जो इंफुएंस है सिंधिया का कम से कम बीस पच्चीश सीटों के उपर विच इस बिग मतलग इंफुएंस क्या गुना का एंपी की वज़ा से या सिंधिया को इस मुकर जो उन्होंने काफी न बक्टर साब देखिए जो तिरादेते सिंधिया को बीजेपी ने अपने साथ एकोमोडेट किया तो उसका एक मकसद था कि कॉंग्रेस की सरकार को बदलकर अपनी सरकार लाना उसमें वो सफल रही लेकिन जो तिरादेते सिंधिया ऐसे छोटे निता नहीं है कि आप यूज क तो इसलिए उनको उनका एकोमोडेशन आदर के साथ हुआ है और विधान सवा में अभी उस समय जो टूट हुई थी 22 सीटों की विधायकों की समझे बाद में वो संख्या 25 के आसपास हो गई थी तो वो उन विधायकों को रिपीट करना यानि दुबारा टिकट देना इसको कम से कम आदे विधायकों के टिकट कटेंगे तो उसको मैनेज करने का काम जोतिरादित सिंधिया को ही दिया जाएगा कि इनको आपको मैनेज करना है और जोतिरादित सिंधिया को ये मैनेज करके दिखाना पड़ेगा और जब ये वैसा करेंगे तो बाकी जो दूसरा हैं तो उनको भी नल करने का यही तरीका है कि देखिए अम ने जोतिरादित सिंधिया को भी cut shot किया है इसलिए मिल करके चलना है आपको भी अपने आपको अपना अंतरविरोग सामने रखिया और मिल करके election लड़ी है प्रेम जी शॉर्ट में क्या सिंधिया जो है वो 25 एमेल नों अपनी मर्जी से वहाँ पर बीजेपी से ले सकता है विल्कुल नहीं ले सकते मैंने कहा कि बारा तेरे से से ज्यादा उनकी मर्जी नहीं चलेगी सीधे आधा उनकी उनकी इचा कर दिया सिंधिया की सिंधिया की समर्थक meant comment कि ये उसको मैंव करने के लिए सिंधिया कोई का जाएगा कि आपको मैंज करना ही इसी शर्ट होगा लेकिन उनको करना ही पड़ेगा क्योंकि उनके पास कोई चारा नहीं है तो अगर माली ये दो तीन जगा नहीं कर पाए लेकिन आजे होल आप समझे कि पूरा कर लेते हैं तो ये भारती जानता के तीनों क्या रोल प्ले करेंगे और क्या नहीं करेंगे इसके बारे में आपका क्या क्या है सब्सक्राइब करते हैं जो यहां पर आपने सवाल कुछा है किसी और पार्टी के लिए दरें इनका रोल बड़ा specific होता है अगर समा माहौल उस चीज से बनता है तो definitely इनका रोल प्लेग लिया जाता है कब इनको आगे करना है कब नहीं करना है कितने मतलब कठोर तरीके से करना है अगरेशन कितना होना चाहिए यह सारा का सारा चीजे लास्ट मिनट्स के जब कैमपेंच चलते हैं पंदर वीज दिन एक महिने का जो कैमपेंच होता है अभी तो वहाँ कुछ ऐसे ग्राउंड लेबल पर सुखबुगाहाट ने बीजेपी के तरफ से दिख रही है ने कांडे हो एक बड़े specific टाइम पर इनको जो है और specific task के लिए जो है बेजा जा जाता है जब देखा जाता है कि हाँ इनके आने से एक बहुत ब़ड़ी चीज चेंज हो सकती है favor में या किसी कि against में जा सकती है और वाईस यह देखा जाएगा कि इनका रोल एक common तरीके कि तरह धी ये Congress भी कर सकती है, Congress ने करनाटक में भी खूब किया, वोका लिंगा वगरे, ये सारी चीजे चली थी, जै भजरंग वली उन्होंने नारे जादा लगा दिये वीजेपी वालों से, तो ये depend करता है कि उस वक्त की condition क्या है, उनको यूज करना है, कि किसको आगे front पे किसको लान है, इसकार पचारक किसको बनाना है, ये उस वक्त का महौल बताएगा, और महौल बनता है, सारे पार्टियों को मिल करके जो डाइनामिक्स क्रियेट किया जाता है, बीजेपी, Congress, निर्दली, ये सम मिल करके जो डाइनामिक्स क्रियेट होगा, उसके खरण situation को मैनेज करने के ये चीजों को आगे या पीछे किया जाए है, बीजेपी के पास कोई लोकल इतना बड़ा लीडर तो है नहीं, लेकिन Congress के पास है, Chief Minister, तो ये फिफ्टी फिफ्टी और उन्होंने काफी लोगों को जो है, लोगों के हक में कई फैसले भी की हैं, तो ये फिफ्टी फिफ्ट की कास है आगया? बीजेपी यहां वहां एक्टिव नहीं रही है, एक तो ये है, दूसरा है कि जैसे शिवराज सिंग चौहान की चर्चा हो रही थी ना, कि उनको अगर हटा लिया जाएगा, केंदर में ले जाया जाएगा, यहां रमन सिंग जी है, रमन सिंग ये उदारन है, जिस वजए से सिवराज जी को भी डर लगता है, कि इनको केंदर में ले जाने का क्या मतलब है, बीजेपी का बड़ा पता दिकारी बनाने का क्या मतलब है, तो रमन सिंग को एक तरह से स्पोयल कर दिया गया पोलिटिकली, और उनका विकल्प भी खड़ा नहीं हो पाया, तो इस वजए से भारतिय जनता पार्टी वहां संगटनात्मक रूप से बहुत मजबूत नहीं है, एक समय में जुदेव जी जैसे बड़े नेता हुआ करते थे, तो वैसी उपस्तिती नहीं है, अभी वो साय साहब जो थे, बीजेपी के आदिवासियों के बड़े नेता थे, नंद कुमार स आए, वो कॉंग्रेस में चले गए, तो कुल्म लाके हमें देख रहा है कि भारतिय जनता पार्टी वहां लिडर्शिप विहीन है, चतिस गड़ बे, तो वहां एक साथा आसां सा जो है रास्ता कॉंग्रेस को देख रहा है, दुबारा सत्ता में वापसे का. नहीं, यह तो आपने कहा कि दिख रहा है, पहले जो मैंने कहे कि लोग जो वहां पर कह रहे हैं, सैंसिस जो आ रहे हैं और जो मध्यप्रदेश की बारे में, वो तो आप मान गए, लेकर यहां पर सारे कह रहे हैं, यहां पर आप क्यों नहीं मानते हैं? इसको बहुत इग्णोर भी नहीं करते हम कह रहें कि जो लीडर्शिप का अभाव संगठनात्मक एक्टिविटीज की कमी अगर यह चीजें होती तो आज भुपेश वगेल की सरकार मुश्किल में होती वो रिपीट करने की सोच भी नहीं सकते हम यह कह रहे हैं मिश्रा जी यह विगेल जी ने अभी रिसेंट ली जैसे आप आम आदमी पार्टी करें मुझे तो लगता है कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी के मुद्धे अपने हाथ में ले ली हैं जो वो करते हैं वही यह कर रहे हैं हम यह देंगे उसने तो अभी कहना भी शुरू कर द खड़ में तो बी जे पी की जो लोकल लीडरिशिप है वो ना के बराबर है इस वक्त तो क्या वो चतितिस खड़ में सिर्फ मुदी के सिर्फ पर एलेक्शन लड़ेंगे आपको क्या लगता है तो चीजे हैं अगर तेंटरल टीम या पूरी बीजे पी किसी स्टेट को सीरियस लेगी तो वहाँ वो लीडर्शिप देवलप करेगी सेंटरल की भी टीम जाएगी और लोकल भी ताइम कहा है अब ताइम कहा है तुम लीड़े ही वो इनेक्टिव हैं वहाँ पे लिकिन वो उनको एक्टिवेट किया जा सकता है सेम कहीं न कहीं गैप या कुछ ने कुछ ज क्या है बीजेपी का क्या है कौन लीडर है कौन उनके तरफ से लीडर है क्या है इसलिए जब चीजे डिसाइड नहीं होता रही है तो फारे अनलिस्ट भी 50-50 बोल रहे हैं थोड़ा सा वहाँ पे वेट करिए और देखिए कि कि कॉंग्रेस का वहाँ पे सरकार है तो कॉंग मजबूत है ही कोई बहुत ज्यादा चेंज करने की भी जरूरत वहाँ पे कॉंग्रेस नहीं समझेगी क्योंकि कोई ड्राबैक नहीं दिख रहा है यहाँ चैलेंज रहेगा बीजेपी के लिए अब बीजेपी आल अफ सटन कैसे वहाँ पे लीडर्शिप डेवलप करेगी पुराने लीडरों को जो है वो रिवैंप करके वहाँ पे मतलब रिलाउंच करेगी इंफ्लूएंस तो उनका है ही आदमी तो उनके भी होते हैं उनको फिर से उनको एक्टिवेट करना होता है प्लस सेंट्रल टीम वहाँ पे रहेगी अगर उस स्टेट को बीजेपी देती है ते कि पीजेपी की अपनी एक अलग तानी है उनको कहां से एंपी वगर ये सब जो दो हजार चौवीज के एलेक्शन्स होंगे कुछ स्टेट को ये एकदम इग्नोर कर देता है पंजाब का स्टेट एकदम इग्नोर्ड है वीजेपी के लिए वो बिलकुल भी वहा जाता है चटिसगाड को एकदम से ही अपेंडेंट कर दे बीजेपी बोले कि हमारे लिए यूपी पिहार ये सब बड़े स्टेट फूचर के लिए जंदी ही होने मिश्रा जी मिश्रा जी आपको पता है चटिसगाड में कांग्रेस से डबल MPs हैं के पास है कांग्रेस से हुआ ऐसे सीटे बहुत सी सीटे होती है जो बीजेपी नेजशनल एक्सलिए G 사람들이 बहुत जीत जाते हैं जहांग्रेस से ड़ी माद थे जी अगर तो उसके लिए अलग स्टेट जी होती है, हो सकता है, वहाँ बिना गए भी वो नेशनल इलेक्शन में वो एंपी जीत जाए, ऐसे बहुत सी सीटे होती है, जो बीजेपी नेशनल इंस्प्रेंस के प्रभाव में जीत, क्योंकि यहां का वोटर भी यह चाहता है, इस तरह से व नहां पर वहां के स्टेट इलेक्शन को यह पंजाब की तो रही ज्यादा कंसीडर ना तरही जाए, भी आप से एक स्वाल शॉट में इसका जवाव दीजिए, फिर मैं प्रेम कुमार जी से पूछूँगा, कि मोदी का जो क्रिश्मा है पिशले नाव साल में, जो चल रहा क्या वो हमेशा चेंज, देखिए, कोई भी पार्टी पर्मारेंट तो नहीं रहती, कोई लीडर पर्मारेंट नहीं रहता डेमोग्रेसी में, तो क्या आपको लगता है कि उनका जो परसनल इंफूरंस है, वोटर्ज के उपर, क्योंकि उनको इतना ज्यादा एक्सपोज कर दिया गया है, कि अगर बास स्टेशन का भी कोई उद्गाटन करना है, तो मोदी जी ने करना है, जी कोई रेलवे का करना है, तो मोदी जी ने करना है, सारे मिनिस्टरों को जीरो कर दिया गया, जो मिनिस्टर जाने चाहिए हैं जहां पर, वहां पर मोदी जी पहुंचते है तो क्या लगता है आपको कि ये जो 9 साल का उनका एक्सपोईर है उस से कोई अफेक्ट पड़ा है मोदी के इमेज के उपर नहीं एक्सपोजर से कोई निगेटिव इशेक्ट तो नहीं पड़ा है अगर हम ये माने कि जैसे लोग ये बोल रहा है कि बाई मोदी जी का जादु खतम हो रहा है इसके लिए करनाटा के लेक्शन वगरा के बाद वो है और वो रहेगा और मैं एक चीज़ और बोलता हूँ आज भी देखिए अटल बिहारी बाद पर ही भने चुनाओ हारे उनके टाइम पर जो भी है लेकिन इंडिविज्वल जो उनका करिज्मा था वो तो बरकरार ही था ना वो उनके मरने के टाइम तक बरकरार था तो परस्नालिटी के लीडर्शिप ट्रेट होते हैं वो तो बरकरार रहेगा इलेक्शन का जीतना और हारना इस चीज़ पर डिपेंड करेगा कि बीजेपी की पूरी मशेंडी टॉप टु बॉटम एंड बॉटम टुप इंक्लूडिंग मिडिल वो कितने स्टिंग कितने तरीक बगरा ये चीज़े हो गई जितना एक रोल लीडर का होता है वो उन्होंने बेस्ट परफॉर्म करके दिया वो डाउन नहीं हुआ है और इसको मैनेज करने की बात अगर हम ये भी मातें किया जी मोदी जी डाउन पॉल पे हैं तो ये इसको मैनेज भी कर लेंगे ये फिर से बात बार ये बात कर रहे हैं कि वो मैनेज कर लेंगे वो अपने जो वरकर्ज हैं उनको दुबारा उपर उठाएंगे बीजे पी इस वोकत बींग रन ओनली बाई टू पीपर जी मैं समझता हूँ टू भी नहीं है एक हमेशा जी मोदी जी तो हमेशा जो कहना होता है किया देते हैं और जब वो कंप्लीट उन उन दुनों के हाथ में है तो उनको पहले भी पता था ये कहना कि करनाटक में उनका कोई इमेज डाउनी हुआ आइड डून अग्री वेट लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जो बार बार ये कहना कि उनको दुबारा जो है अपना आप क्या सोचते हैं इसके बार जी बिल्कुल यहीं बीजेपी की ताकत भी है और यहीं अब कमजोरी भी बनती दिख रही है अब तक ताकत रही थी सेंट्रलाइजड वे में पार्टी चल रही थी और अब यहीं कमजोरी बनकर सामने आ रही है लेकिन इसको बोलने से पहले एक थोड़ी सी बात बोलना चाहता हूं जो च्छतीस गड़ को लेकर के एक आकड़ा बोल रहे थे न कि कांग्रेस और बीजेपी में फर्क जो है दुगने का है तो मैं उस बीच देखने लगा तो देखे वहां 11 लोकसफा की सीटे हैं उसमें दो अभी कांग्रेस के पास है नो बीजेपी के पास है तो थोड़ा सा उलेक करना जुरूरी था तो मैं उस पर वापस लोड़ता हूं कि जो नरेंदर मोदी जी अब तक जो आलिया दो चुनाव हुए हिमाचल और करनाटक की हिमाचल इस माईने में खास था कि यहां हिंदू बहुल स्टेट था उसमें भ हार जाते हैं बीजेपी के लिए और करनाटक इसलिए नात्रपून था क्योंकि यहां सीले सेंट्रल लीडर्शिप में अपना चेहरा सामें रखा नरेंद मोदी जी ने अपने आप को ही द्रोक दिया था और इसलिए यहार जो है उनके मैजिक को कसोटी पर कसनी के लिए जो चिनाव आने वाले हैं इसमें भरपाई हो पाएगी यह टेस्टिंग पॉइंट है अगर कांग्रेस की एक भी प्रदेश का जो एक प्रदेश चतिसगर है या राजस्तान है इसमें से एक भी बीजेपी जीत लेती है तो बीजेपी दावा कर सकेगी कि मोदी मैजिक अगर कांग्रेस हार जाती है तीनों स्टेटें या तीन में से दो तो फिर क्या होगा? तीन में से दो हारने का मतलब कांग्रेस से एक कम से कम एक स्टेट तो चीन रहा है? मिनिमम तो हम यह कह रहे हैं कि कांग्रेस अगर मध्य प्रदेश जीत जाती है मालीजे और चतिसगर राजस्तान दोनों हार जाती जो पॉसिबल नहीं है लेकिन तीन में से फिर हम फिगर म से चीनी तो वो मौधी मेजिक को बरकरार रखने का एक एक जामपल होगा बन सकता है ये मैं करें पॉसिबलीटी है जिंदा रखने की लेकिन अगर तीन हो लगई तो फिर मोधी मेजिक नहीं बचपाए लग दो हो दो भी हार है तो छर चाला मिट सीरू करता हूं राजस्ता जैसे यदुरपा को इन्हों ने नीटरल कर दिया था करनाटका में अगर वसंद्रा राजे को इन्हों ने जो ये इनकी कोशिश है कि उसको नीटरल करें अगर राजस्थान में चार इस वक्त कैंडिडेट हैं बी जे पी के जो चीफ मिस्टर बनना चाहते हैं और सुन्दरा राजे का अपना बहुत वहां पर मैं समयता हूँ वो अभी भी इंपॉर्टेंस है अगर इन्हों ने बीजेपी वालों ने उसको मतलब न्यूट्रल कर दिया तो आपको क्या लगता है कि उसका क्या अफेक्ट होगा मुख्यमंत्री बनने के यहां दो लोग नहीं कई लोग हो सकते हैं बीजेपी और पर्म्रेश चार कहें थे अभी दो लोग खुलम खुला है जो है और भी अंदर होंगे जिन्हों ने अपने विचार या अपने मन की बातों को प्रकट नहीं किया होगा सवाल यहां पर फिर वही आता है कि वसंदरा राजे जी वहां पर काफी दिनों तक मुख्यमंत्री रही है राजस्थान में उनका डोर टू डोर जो संपरक है और एक महिला होने के कारण कि कि महिला है सौप होती है मिलंसार होती है डेफनेटली उनका इंपेक्ट है यह तो म इग्नोर कर दिया गया बीजेपी वहां पर हार गई बीजेपी की सेंटरल टीम में भी यह चीज चला हो उनके अपने अंदर के अगर कोई जगडे रहे हो वसंदरा राजे जी से तो किसी एक चीज को करने के लिए विलफुली अगर कुछ लॉस होता है तो उसको भी में भी डट गई थी अड़ गई थी अपने इन चीजों को ले करके सेंटरल टीम हमें सा चाहती है कि उसकी चले डिसीजन सुसके हो क्योंकि वह पूरे बहुत फ्यूचर के प्लान को देखके और पैन इंडिया के प्लान को देखकर के वो चलते हैं जहां पर एक बड़ी खा सब लगवग 80-82 सीट हम जीतेंगे और वेरी सीरियस फॉर यह उनकी स्टेटिजी के उपर डिपेंड करता है अब मैं आता हूं आपके राजस्थान के नो डाउट वसंगरा राजे अगर एक्टिव वे में किसी के बिरोज में आ जाए किसी के फेवर में आ जाए तो बहुत important चीज रहेंगी और ना किसी के विरोज में आए ना किसी के फेवर में आए इनेक्टिव होके भी बैट जाए तो उनका vote bank definitely काफी बड़ा है वहाँ पे दूसरी important चीज राजस्थान में वसंगरा राजे जैसा famous या liking वाला चेहरा इकने सालों तक वो मुक्यमंद्री रही अ मेरा स्वाल का जवाब नहीं आपने दिया आपने जैसे politician देते हैं जो आप और चैनलों पर उस तरीके से आपने मैंने पुछा अगर वसंद्रा राजे को neutralize neutral कर दिया तो उसका effect क्या होगा इसका direct जवाब दीजिए उसका direct जवाब यह है कि BJP को damage होगा और उस damage को वो कंट और गहलोत के बीच में कांग्रेस के मताबक आज भी वेनु कुपाल ने यह ब्यान दिया कि वो जो समझोता हुआ है वो पूरा का पूरा है लेकर मैं यह भी मानता हूँ कि पाइलिट का इतना बड़ा political effect नहीं है except in few seats तो आपको क्या लगता है कि गिलोज जैसा जी एक और डेप्टी मिनिस्टर भी बन गया था सेंटर में तो उस जैसा जो चेहरा है और जो अपनी बात मनाने में जी सेंटर को भी कंपेल कर देता है उस जैसे चेहरे को क्या यह गैलोज जो है यह मिलकर इसकी कोई importance आपको लगती है कि politics में जब दोनों के compare कर रहे हैं अशोग गैलोथ और सचेन पाइलेट में तो अशोग गैलोथ की जितने भी लोकप्रिये नेता रहें अनुभवी रहें अपनी सरकार को repeat तो नहीं कर पाए न और सचेन पाइलेट निश्चित रूप से जबसे उन्होंने प्रदेश के अध्यश क कमान समाली या उसके बाद राजनीती में आये उन्होंने अपना कद बनाया और कांग्रेस से अलग हट करके बागी तेवर दिखाते हुए भी उन्होंने एक अपनी संख्या गिनवाई कि हमारी इतनी संख्या है और अभी देखा जाए तो पॉपलरिटी में योवाओं के ब सचिन पाइलेट पर भोड लगी हुई कि कोई कुछ बना करके वीडियो डाल दे उसके उसका बढ़ना व्यूज एकदम निश्चित है जितने मुखिधारा की मीडिया है वो सचिन पाइलेट को स्क्रीन पर जगह देनी के लिए उताबली बनी बैठी है ये फरक आया है चु अगर को जीतने से कोई नहीं रोक सकता दूब़ेगी ही लेकिन ये दोनों मिल करके अगर चिनाव लड़ते हैं तो कॉंगरेस को जीतने से कोई नहीं रोक सकता इतिहास बदल जाएगा वो जो है ना एक पार्टी के दूबारा नहीं जीतने का वो बदल जाएगा अगर दोनों मिल के चुनाव लड़ती हैं तो अभी तक जो दिख रहा है वो दोनों अलग-अलग आवास दिख रही है लेकिन अभी राहूल गांदी का दिल्ली में आगमन हो चुका है एक फाइनल इंटर्विंशन की ज़रुवत है क्या होता है जितने मु उतनी बाते हैं लेकिन हमें लगता है कि राहूल गांदी के पास जो कॉन्पिडेंस करनाटक से आया है दोनों नेताओं को मिला देने का एक साथ चिनाव लड़ने का वो कॉन्पिडेंस अगर वो यहां दिखाने में काम्याब हुए तो उनकी भी लीडर्शिप स्थापित ह होगी और रिजल्ट तो मिलेगा ही मेरे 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 ना थोड़े से वाक्फित है दिली में तो वो सोर्सेद यह कहते हैं कि पाइलट को यह प्रामिस किया गया है कि भाई तूल एक्षन मिलके लड़ डेफिनेटली अगर कागरेस जीती है तो हम के लोग जी को नहीं बना गयलोद जी के भी जो ताजा बयान है वो अपने आपको एक्कमोडरेट करते हुए दिख रहे हैं लेकिन वो अपने सरसम्मान पद से हटना चाहते हैं ऐसा नहीं कि कोई आए और हटा दे बात यही है कि मैनेज कैसे होगा कैसे प्रतिष्ठा के साथ अशोग गयलोद की वहा के साथ रखते हुए वो नॉमिनेट करेंगे सचेन पाइलेट को तब वो सचेन पाइलेट बनेंगे यह इस्तिती बनेगी तभी होगा समझाता है यह अंदर खाने मोटे तौर पर बात हो चुकी है लंडन लंडन टॉप के प्रोग्राम के ओपर बिश्रा जी एक घंटा बी यह धाई साल का बच्चा था जब मैं पहली बार इसके इसके बाप के घर गया उसका अपने पाइलेट का फादर जो था रजेश वेरी क्लोस टु मी अट वन टाइम तो मैं यह पूछना चाहता हूँ आपको कि क्या यह गलोस साब जो नरम हुए है पाइलेट के मामले में इ इसके पीछे खडगे साब के साथ जो मीटिंग हुई जिसमें राहू गांदी भी था तेन गेंटे उसका कितना बड़ा आपको हाद लगता है और क्या आपको यह लगता है कि आने वले अले अलेक्शन तक यह एकठे रह सकेंगे यह जो डीम और लाइज हुए है यह अपनी गल्कियों के कारण हुए है जब कॉंग्रेस के अल इंडिया प्रेसिडेंट वगरा का इलेक्शन था तो इनको हाई कमान ने इनके नाम को नॉन्लेट किया था यह आय नहीं यह एग्री नहीं हुए एग्री नहीं हुए मतलब एक तरीके से इन्होंने ठेंगे पर रख दिया था सेंट्रल कमान को अचा उसके बाद ठीक है खड़गे साहब को बनाया गया जैसे भी बनाया गया उसके बाद परिणाम करनाटक वगरा के बढ़िया से आ गए तो सेंट्रल कमान को लगने लगा चलो एक डस्ट बिन की तरह वो पड़े हुए है अभी सेंट्रल कमान कॉंग्रेस की जो है वो बिल्कुल भी इनकी तरहीज नहीं दे रही है और यह भी हो सकता है कि सेंट्रल कमान को यह लग रहा है कि हमारे पास एक सेकेंड ऑप्शन युआ नेता है यह ताइलेट है यह कि पुस्तेनी वो कॉंग्रेस के उसमें रहे हैं तो अब यह आटोमेटिकली प्रेशर में है कि अगर हम सेंट्रल कमान की चीज को अप नहीं मानेंगे तो आप्शन उनके पास है यह तो इसमें सेंट्रल कमान का दबाव अबाव नहीं है यह अपनी गल्तियों के कारण बैक साही साल का बोल रहे थे उनहीं से खत्रा दिख रहा है अगर उनका कोई आप्शन है राजस्थान में कोई बनेगा फ्यूचर में कोई चुरोती देगा तो वही देगा और ज्यादा नख्रे अगर करेंगे तो यह भी चांसेज है कि सेंट्रल कमांड अपावर में आ रही है रिजल्ट पॉस्टिव आ रहे हैं तो कहीं ऐसा नहों कि खड़के जी या कोई और आथमी या सेंट्रल कमांड के और लोग उसको सपोर्ट कर देगा अगर सेंट्रल कमांड में सपोर्ट कर दिया पाइलट को फिर वो क्या कर पाएंगे कुछ नहीं कर पाएंगे तो यह एक इनकी आपस में संदी हुई है पीस पीस एग्रिमेंट क्या ये कामयाब रहेगा या नहीं नहीं रहेगा कामयाब गड़ साब उसके पीछे कारण है कि राजनीत में कभी एक मियान में दो तलवार नहीं रह सकती है एक ही आदमी रहेगा अगर दोनों की महत्वा है और मैं देखना चाहूंगा मैं आपकी बात का सीधा सीधा जवाब देता हूँ यह मृहां राजस्थान है बो तलवार कब तक रहती है वहां पे चलिए टलवार चोड़ दीजे गहलो साथ तलवार और यह चोटी वाली तलवार जो होती है, मैं देखनूंगा ये कब तक रहेंगे, दो साल, चार साल, अगर दोनों लोग आखेंगे, अरे मैंने तो सिर्फ चार पाई मीने की बात की, अलेक्शन तक, आप तो आगए चले गए, डाक्ट साब, वो हो, देखिए, ये राजनीत एक ऐसी महत्वा कांच्छा है, तक ठीक है, आग़ कल घर्दने नहीं कटती है, तलवारे नहीं टकराती है, लेकिन इस तरीके से कांफिल्क्ट जहां रहता है, वो चीज़े होनी ही होनी है, या तो बल पुरुवए के एक आदवी को शान्थ करवाया जाता है, चाहे जैसे भी करके, किसी ने किसी एक को शा इंडिपेंडनेंट एंड कांग्रिस के हमेले वो गिलो साब के 100% समर्जता है 100% एक आदा हो सकता है इधर उदर हो उसको मैं 100% ही मानता हूँ और मैं ये भी मानता हूँ कि अगर वाकई पाइलट को ये कह दिया गया है कि एलक्षन के बाद अगर जी जाओ गए तो हम आपको चीव मिनिस्टर बना देंगे तो मुझे लगता है ये जो आपस में इनका एक एक एग्रिमेंट हुआ है शायद वो एलक्षन तक रहाज है आपको क्या लगता है जी इसी में कि महत्रपूर्ण बात मिसिंग है उसको इंक्लूड करने से ये आंसर स्पष्ट हो जाएगा वो प्रियंका जब वहां मौझूद होंगी तो सचिन पालेट स्ट्रोंग हो जाएंगे और अशोग गैलोग भी विरोध में नहीं जा सकेंगे चोके गांधी परिवार वहां मौझूद है तो उस स्थिति में अशोग गैलोग के पास दूसरा ऑप्शन्स भी कम है कि वो कुछ क करेंगे तो करेंगे क्या तो जब प्रियंका गांधी की मौझूद होती है तो यह पांच साल जो है पांच महीने का जो वक्त है चुनाव तक का वक्त इस दौरान दोनों को मिल करके यूनिफाइड तरीके से चुनाव लड़ना है इस मोटो से दोनों में कोई हिल नहीं है कि अब जिनाव जीत जाती है कांग्रेस तो फिर हमारी रिपिटेशन तो अब नहीं होने वाली है तो यह संभव है कि अंदर खाने वो अपनी गोटियां ऐसी सजा दे कि कांग्रेस को सफलता थोड़ी कम मिले चुके वो घाग पॉलिटीशन ऐसा कर सकते हैं लेकिन इसको चेक करने के लिए ही प्रियंका गांधी वहां मौझूद रहने वाली है तो इस बारे में अभी बहुत कुछ देखा जाना बाकी है जी मिश्रा जी आखिर में आप दोनों से स्वाल पहले आप से तीन स्टेटों में आपको क्या लगता है कि तीन स्टेटों में बीजे पी य कि पार्टी है आप सीधा बताईए कि तीन में से कितना बीजे पी और कितना कंग्रेस में भी ज्यादा तर सारी राजस्थान के भी चांसे ज्यादा है च्टीस गड़ का स्टेट इलेक्शन में भी पॉस्बिल कि वह स्टेट के लोगों पर ही छोड़ दे इग्नोर करते कि इतनी सीटे आगे सरकार बनी नहीं बनी वो नहीं बनी लेकिन दो के लिए मैं आशानवी थूँ कि यह जीत सकती है राजस्थान क्योंकि इनके लिए जीने और मरने का यह सवाल होगा जिस ही साथ से यह इफर्ट डालेंगे उस इफर्ट का रिजल्ट आ सकता है वैसे तो आ पचिस की पचिस सीटें जो है वो मुदी साब जीत गए MP की तो अब अगर दुबारा कांग्रेस वहाँ जीती है तो यह जो तीनों स्टेट्स हैं जहां पर आपने बताया ग्यारा में से नौ बीजे पी की और दो कांग्रेस की 36 गड़वें और मद्र प्रदेश में भी में एक सीटी कांग्रेस जीती थी तो यह जो यह जो कंबिनेशन होता है क्या आपको लगता है कि वो जो मुदी का जादू था चौदार उन्निस में क्या वो चौविस में भी उसी तरीके से चलेगा या उसमें फरक पड़ेगा देखिए पिछली दफा भी यह चीजें हुई थी कि तीनों स्टेट्स के एलेक्शन दोजार अठार में भी हुए थे उन्निस में आमचुनाव हुआ था और नरिन मोदी जीत कर आये थे मगर तब भी हमें याद है आमचुनाव से पहले जब हम लोग आकलन क्या करते थे मेर राष्ट्रवाद जो बना था माहौल उस माहौल की गणना में लोगों से चुक हुई थी अन्य था इन तीनों जगों पर बीजेपी को इतनी बड़ी सफलता मिलेगी ऐसा किसी ने नहीं सोचा था खुद बीजेपी ने नहीं सोचा था सर्वेज जितने आये थे उसमें भी नहीं का गया था तो हमें लगता है कि इस बार भी जब तक कि वैसी कोई बड़ी घटना नहीं होती है इन तीनों स्टेट में बीजेपी उस चुनाव नतीजे को रिपीट नहीं कर सकती ये मुझे पक्का लगता है और इन तीनों स्टेट में अगर कॉंग्रेस ने अगर वैसा एशू क्रियेट कर सकती है अगले ऑनो में इनों में कि देख़िए कोई दूसरा इशू कुछ दूसरे तरीक Baby से होगा चूंकि एक ही बात हूँ एक ही एक जू बारबार नहीं result मिलेगा को दूसे दूसरा Üक्षन लेकिन उस प्रभावला action को के बारे में तो हम imagine भी नहीं कर सकती कि उतने प्रभाव वाला को यह action रिपीट किया जा सकता है मिश्णा जी आपको लगता है कि बीजेपी को यह ऐसा खेल खेल सकती है जो बीच सो चौबिस के election के उपर effect करेगी यह बोलना कि बीजेपी ने खेला था ऐसा नहीं है वो एक इवेंट था एक दुरघटना थी पाकिस्तान ने गलती की उसको retaliate करना मजबूरी था है बारत की सरकार ने प्लान करके चुनावत कीतने के लिए किया था चाहे बीजेपी की हो चाहे कॉंग्रेस की फिर तो हम यह बोलेंगे कि 1971 का वार भी इंद्रा गांदी ने राजनीट के कारण किया यह गलत चीज है हां ऐसा अटेक इस तरीके का करना करवाना बीजेपी या कोई भी सरकार नहीं करेगी लेकिन और बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जहां पर कि कोई भी पॉलेटिकल पार्टी होती है वो चीजों को वो एक्टिवेट करती है में भी पॉस्बिल बाला सोर का जो अभी रेल हाथसा हुआ है CBI की जाच हुई है जहां तक मुझे उमीद है कि वो कुछ वहां पे गलत लोगों का हाथ है जान बूच के वो महाज एक हाथसा नहीं है हो भी तो एक मुद्धा बन सकता है इस तरीके से बहुत सारी चीज़े हैं हो सकता है मांगाई का मुद्धा बनाते बोल दे कि हम ये फ्री देंगे इन लोगों से हम आपको ये देंगे विपक्ष के मुद्धों को बीजेपी एडाप्ट कर ले चीन ले कैसे भी करके और डे सेम जी आखिर में सरफ एक ही सवाल है कि अगर तीन में से दो स्टेट्स बीजेपी जी जाती है जैसे आपने पहले कहा कि फिर तो मुद्धी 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 रहेगा लेकिन उसका अफेक्ट बीस सो चौबीस में क्या उतना ही होगा या उससे कम होगा दो स्टेट्स जीत जाने का बहुत बड़ा असर बीजेपी के फेवर में होगा दो सीटेट्स जीतने क्योंकि उसके बाद कोई चुनाओ बाकी नहीं रहेंगे और फिजा बनने के लिए वो फाइलल यह लगबग हम लोग एक साथ मान के चल रहे हैं कि चार स्टेट्स में त अच्छा लेकिन दिसम्बर तक हम मान के चलने थे बहराल मैं करेक्शन करता हूं अपने आपको इन चार स्टेट्स को छोड़ करके और कोई एलेक्शन होना नहीं है तो यह जो इंपैक्ट होगा नहीं फाइनल इंपैक्ट होगा यह हम मान रहें तेलंगाना फिर भी इंपै दो स्टेट जीत रेना बीजेपी के लिए बहुत पॉजिटिव बात हो जाएगी और दो स्टेट कांग्रेश जीत ले तो फिर उल्टा हो जाएगा यह बहुत सिम्परफॉर्म में यह जो है इंपैक्ट के क्याल से मैं इसे इस चलिए मिश्रा जी आपका तो पता चल गया दो स्टेट बीजे भी जीत रही है एक कांग्रेश जी जाए वो भी शायद जी जाए तो आखिर में एक मिनिट में आप जनली क्या कहना चाहते हैं मतलब ना तो कोई अनम्प्लाइमेंट की बात कर रहा है ना कोई वहां पर इंफलेशन की बात कर रहा है ना कोई वहां पर जो असली मुद्दे हैं लोगों के उसकी कोई बात कर रहा है आपको नदर आता है यह मुद्दे उठकर आएंगे इंडिविजुली अब जो अनिम्प्लाइड है वो बोलेगा अनिम्प्लाइमेंट का मुद्दा सबसे बड़ा है तो मुद्दे जो है हो सकता है पार्टियां म मुद्दे उचालती हो लेकिन मुद्दे कौन से मुद्दे प्रभावी बनेंगे यह उस वक्त की सिच्वेशन डैनामिक सो जन्ता डिसाइड करती है कुछ पार्टियों ने कुछ मुद्दे बनाने चाहे लेकिन वो मुद्दे बने ही नहीं हवा हो गए कोई और मुद्दा जो है वो मुद्दा बन गया चुनाओं में प्रभावी तो मेरे कहते हैं मतलब जो मैंने बोला कि पार्टियों के पास भारत में मुद्दों की कमी नहीं है अनिफ्लाइमेंट के बन सकते हैं थोड़ा सा यह कैंपेन वगरे इनका शुरू हो जाए कुछ माहौल करमाज है द इंदी पासी पेलिट है जहां पे 70-80% पुरी देश की राजमी पिताय होती है उसमें भी राजस्थान और आपका मुद्देश यह वोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा 36 गड़ जहां तक मुझे लगता है वो बीजेपी उसको स्टेट लेवल के लीडर्शिप पे छोड़ देगी सेंट्रल टीम उसको इग्नोर कर देगी एक तरीके से फोकस वो इसी पे करेंगे और अपना नॉर्थ इंडिया इदर यूपी बगरे में यह बहुत फोकस करेंग कि एक स्टेट पे काम करके वो बहुत मेजर सीटे जी सकते हैं जिससे कि उनकी सरकार बने वहाँ पे। कांग्रेस को सोच ही नहीं रही है गोजार चौबिस के बारे में लेकिन बीजेपी हर चीज को प्लान करें कि गोजार चौबिस को लेकर देगी प्रेम जी आखिर में ज खोस एग्रिमेंट बन सकेंड इन के लिए जस्ट वन मिनुट जे जे देखिए यह जो बैठक पटना में होने वाली है यह पटना में नॉन एंडिये ओपोजिशन है जो इकठा होगी और उसमें जो अब तक कॉंग्रिस से दूरी बनाने वाली पार्टियां थी आमादी पा का इंपॉर्टेंस है तो इसमें यह दल जो है इनमें एक भाव पैदा हुआ है चाहे ममता बनर जी हो या अरविंद केज निवाल की इवन टी आरेस जो इसमें शामिल नहीं हुए उनके भी मन में भाव है कि यह संघिये धाचे में हमारा अस्तित्व खत्रे में है यह बीज इस्टेंस बना रहेगा यूपिये के साथ उस गटबंदन का कोडिनेशन होगा ऐसा नहीं कि यूपिये मर्ज कर जाएगा और कोई बड़ी विपक्षी एकता हो जाएगा ऐसा नहीं होगा लेकिन एक सहमती बनेगी कि जो जहां मजबूत है वहां लिडर्शिप करे लड़ा ही उसकी उपलब्धी होगी और उसका इंपक्ट दो दो हजार चौबीस में पड़ेगा चोकि महाराष्ट्रा पश्चेमंगाल बिहार जहर खंड ऐसे कुछ प्रदेश हैं जहां से बीजेपी की सीटें अगर कम हो गई और निश्चित रुप से कम होगी इनके कट्टा होने से तो बीजेपी मैजिक फिगर से दूर हो जाएगी प्रेम जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप इतने बिजी शेडूल में से जब भी मैं रिक्वेस्ट करता हूं आप आजाते हो हलांके आजकल मेरी थोड़ी सी तबीय ठीक नहीं है आपको मेरी आवाज से ऐसे भी पता लगता होगा तो आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप अपने इतने बिजी शेडूल से जो है वो आते हैं मैं thank you very much for coming और मिश्रा जी आप तो छोटे भाई हैं आपको तो मैं कान पकड़ के भी ला सकता हूं लेकिन फिर भी आपका बहुत विकेंड आप प्रोग्रम देख रहे थे ब्रेन बस्ट विद डॉक्टर शार्दा और हमारी कोशिश यही होती है कि डिफरेंट डिफरेंट व्यूज जो है वो आपके सामने पेश किये जाएं मैं अपने व्यूज को वैसे बड़े होने के नाते भी या वैसे भी मैं आपक कि 90% हमारे व्यूज जो हैं वो बीजेपी और मुदी साब को चाने वाले हैं लेकिन आप जरूर जब कोई डिफरेंट व्यूज देते हैं तो उसको सुनने की आप में हिमत होनी चाहिए डेमोकरिसी में कभी कोई एक लीडर पर्मानेंट नहीं होता डेमोकरिसी में कभी करती हैं वो हमेशां चेंजिस जो हैं चाहिए एक पार्टी दसार राज करें बीसार राज करें अल्टीमेटरी देर विल बी चेंज सो प्लीज आप भी दूसरे विचारों को सुनना शुरू करिए और टैग टीवी को जहां आपने तो सब्सक्राइब किया हुआ है लेकिन आप डॉस्तों मितरों को भी किये वहां वो दोश्च्राइब के सासाथ अपने तोशल मीडिया के ऑपरेन ट Temperam norCalaldi और रुकष्ट करें कि यहां भी वो भी subscribe करें ताके इसकी जो subscription है वो बड़े और यह program इसी तरह हम आपके सामने पेश करते हैं Thank you very much, have a wonderful weekend, wish you all the best